नमस्कार दोस्तों, आज वापस आ गया हूँ आपके पास कोरोना के बारे में नई कुछ इन्फॉर्मेशन बताने के लिए। देखिए, मेरा नाम dr. bimal chhajer है, हार्ट का ट्रीटमेंट करता हूँ। इंडिया भर में हमारे सौ क्लिनिक्स हैं। हार्ट के पेशेंट्स को हम लोग एजुकेट करते हैं, खान पीन रहन सहन बदलते हैं, उनको बिना बाईपास सर्जरी, बिना एंजियोप्लास्टी किस तरह से जीना है और हार्ट अटैक को अवॉइड करना, इसका ट्रेनिंग देते हैं। कुछ नॉन इन्वेसिव ट्रीटमेंट से भी हम लोग ट्रीटमेंट करते हैं, बट अब कोरोना का वक्त है, मेरे को लगा कोरोना के बारे में लोगों को इन्फॉर्मेशन देना चाहिए। एक बात आपको बता दूं, कोरोना इतना dangerous नहीं है। क्यों मैं बता रहा हूं ऐसा बात? सिर्फ एक परसेंट डेथ होती है। अगर आप देखते हैं डेली इंडिया में अगर चार लाख लोग अफेक्टेड हो रहे हैं और चार हज़ार मर रहे हैं, तो एक ही परसेंट तो हुआ ना। तो ये बाकी निन्यानवे परसेंट में क्या हो रहा है? मैं आपको बता दूं, जब कोरोना वायरस हमें अटैक करता है तो हमारी बॉडी की जो इम्यूनिटी है वो उसको मार देती है। अस्सी टू पचासी परसेंट लोग तो पहले स्टेज में ही क्लियर हो जाते हैं, मतलब चार पाँच दिन तक कोरोना वायरस उसको अटैक करता रहता है, वो उनकी इम्यूनिटी उसको हराता रहता है, कोरोना वायरस डैमेज हो जाता है, डेड हो जाता है। चार दिन के बाद उनके सिम्टम्स ख़त्म, सात आठ दस दिन के बाद वो बोलते हैं मुझे कोई तकलीफ भी नहीं है, टेस्ट नेगेटिव आ गया, उनको हमने डिक्लेयर कर दिया आप ठीक हो गए। तो पचासी तो ऐसे ही ठीक हो गए। अब देखा जाए रह गया दस, दस में से करीब पाँच छः लंग्स तक पहुंच जाता है उनके, पर लंग्स से वो निकल जाते हैं। लंग्स में भी कोरोना वायरस हार जाता है, वहाँ पे हमारी इम्यूनिटी जीत जाती है और कोरोना वायरस को मार देता है। और लंग्स के स्टेज में पहुंचने के बाद माइल्ड सिम्टम्स होते हैं, खांसी जुकाम होती है और वो अपने आप ठीक हो जाता है। ये भी निकल गया। अब तीसरा रह गया पाँच परसेंट, उसमें से जो लंग्स में बहुत ज़्यादा फैल गया और उसके संग इन्फ्लामेशन हो गया, एक तो लंग्स में न्यूमोनिया हो गया और ऊपर से इन्फ्लामेशन हो गया, इन दोनों को मिला के प्रॉब्लम ये हो गई कि ऑक्सीजन नहीं मिल पा रहा है। अच्छा, वायरस ग्यारह बारहवां दिन तक करीब करीब ख़त्म होने लगता है, पर इन्फ्लामेशन हम पे हावी हो जाता है और ऑक्सीजन नहीं मिलता है तो ऑक्सीजन की किल्लत होने लगती है। आप सोचिए सोलह हज़ार मरीज या बीस हज़ार मरीज जो हमारे काउंट के हिसाब से इंडिया में हर दिन एडअप हो रहे हैं हॉस्पिटल के लिए, ऑक्सीजन के लिए, और हर दिन सोलह सोलह हज़ार ऐड होता जाए। और ये तो सोलह हज़ार जिनकी पॉजिटिव है हमें मालूम है, जो नहीं मालूम है वैसे तो लाखों और है जो टेस्ट ही नहीं करा चुके हैं, जो गांव-गांव में फैल रहे हैं। तो ये एक समझ लीजिए कोरोना में अल्टीमेट डेथ होती है एक परसेंट की। तो आपको डरने की जरूरत नहीं है। तो फिर कहाँ पे अटैक करें, कहाँ पे हमको सिस्टम को सुधारना पड़ेगा? सिस्टम को सुधारना पड़ेगा कि इस वायरस की एक ही प्रॉब्लम है, इन्फेक्टिविटी बहुत ज़्यादा है। इन्फेक्टिविटी मतलब एक आदमी बीमार होते ही वायरस निकलते ही पूरे बॉडी में फैल जाती है और बहुत जल्दी जल्दी लोगों को अफेक्ट करती है और इसकी इन्फेक्टिविटी बहुत जल्दी इन्फेक्शन फैल जाता है। इससे एक से पचासों को फैल जाता है, पचास से पाँच हज़ार को फैल जाता है, पाँच हज़ार को पचास हज़ार तक फैल जाता है, पचास हज़ार से करोड़ों फैल जाता है। तो ये जो फैलने वाली बात है ये ज़्यादा है, मारने की ताकत इस कोरोना में उतनी नहीं है। पर नंबर्स इसलिए बढ़ रहे हैं कि हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर में इतना सोचा ही नहीं था एक साथ लाखों मरीज पहुंच जाएंगे और हर हॉस्पिटल में ऑक्सीजन की किल्लत होगी, ये हो रहा है। तो आदमी बोलता है सब करें क्या, सिस्टम को क्या करना चाहिए, सरकार को क्या करना चाहिए। मेरे ख्याल से सरकार को जो करना चाहिए वो ये है कि इन्फेक्शन वालों को आइसोलेट किया जाए, लोगों की इम्यूनिटी बढ़ाई जाए। आइसोलेशन करने के लिए वही है, मास्क को बहुत स्ट्रिक्टली एम्प्लॉय करना पड़ेगा, हर को मास्क पहनना जरूरी है, डिस्टेंस रखना पड़ेगा, जो भी कोरोना के अफेक्टेड हो, सस्पेक्टेड हो, लोगों को एजुकेट करना पड़ेगा कि उनको आइसोलेट करो, उनके संपर्क में आओ मत, चार पाँच सात दिन में वो कोरोना फ्री हो जाए, उसके बाद दस दिन बाद उनको बाहर कर दो। तो ये आप देखिए विदेशों में दस दिन में क्वारंटाइन खत्म कर दे रहे हैं, क्योंकि उनको मालूम है दस दिन के बाद कोरोना वायरस सारे डेड हो जाते हैं बॉडी के अंदर और फिर आप आराम से फ्री घूम सकते हो। तो याद रखिए कोरोना उतनी खराब नहीं है। अब आप नाइन्टी नाइन परसेंट में ही हो गए या नाइन्टी फाइव में भी हो गए तो डरने का जरूरत नहीं है। बट मेन जो है सिस्टम को चेंज करना पड़ेगा कि इसकी इन्फेक्टिविटी को अटैक करना पड़ेगा। जो हम लोग उलझ रहे हैं कि ऑक्सीजन, हॉस्पिटल, बेड, उससे ज़्यादा वो भी ज़रूरत है, पर उससे ज़्यादा ज़रूरत है कि हम लोग ये उलझें कि ये बीमारी को कैसे हम लोग ठीक करें, चाहे लॉकडाउन करें, चाहे लोगों को एजुकेट करें, लोगों को डराएं, लोगों को फाइन करें कि भाई ये आइसोलेशन बहुत ज़रूरत है। कोई भी पॉजिटिव पेशेंट या कोई भी कोरोना से अफेक्टेड पेशेंट लोगों को इन्फेक्ट ना करे। Thank you. आज यहीं पे इसको रोकता हूँ। इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं जानता हूँ हर दिन आपके लिए एक दो वीडियो मैं लाने वाला हूँ और आपके काम की होगी, तो आप ज़रूर इसको पसंद करोगे। Thank you so much. मिलते हैं फिर से, आज के लिए अलविदा।